इन्होंने कहा था कि मैं प्रत्येक साल दो करोड़ नौजवानों को रोजगार देने का काम करेंगे। कहाँ गए वो अच्छे? लाखों लोगों की नियुक्तियाँ मिल रही, लोग आगे बढ़ रहे हैं, बिहार को लोग देश स्तर पर देखने का काम कर रहे हैं। दो हज़ार चौबीस में तमाम हमारे युवा नौजवान किसान साथी एक संकल्प लेके इस देश से, इस राज्य से भाजपा को भगाना है और देश और संविधान की रक्षा करना। आज जिस प्रकार से सुधार हो रहा है शिक्षा में, हमें लगता है कि आने वाला वक्त में, आने वाला समय में देश में सर्वोच्च स्थान पर हमारा सूचांक होगा।
बिहार में जिस तरीके से शिक्षक बहाली हो रही है, ऐसे में सेकेंड फ़ेज़ की बहाली को देखते हुए सवाल उठाए जा रहे हैं। भाजपा के द्वारा यह कहा जा रहा है कि जिस तरीके से बहाली की जा रही है, इसमें काफी सारी गड़बड़ियाँ है। अभ्यर्थियों के द्वारा सुधार करने की भी मांगे की जा रही है। हमारे साथ बात करने के लिए राजद विधायक मोरवा से रणविजय साहू हैं, जुड़ेंगे, बात करेंगे। रणविजय जी, लगातार सवाल उठ रहे हैं, ऐसे में शिक्षक बहाली जिस तरीके से हो रही है उसको लेकर सवाल उठाया जा रहा है। भाजपा अलग कहीं ना कहीं सवाल उठा रही है, वहीं अभ्यर्थी सुधार करने की मांग कर रहे हैं। कैसे देख रहे हैं?
अरे भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को शर्म नहीं है। इन्होंने कहा था कि मैं प्रत्येक साल दो करोड़ नौजवानों को रोजगार देने का काम करेंगे। कहाँ गए वो अच्छे दिन? बिहार के लोग माननीय प्रधानमंत्री से और माननीय गृह मंत्री से पूछता है बिहार कि कहाँ गए हमारे वो अच्छे दिन, कहाँ गए? आपने कहा था मैं पलायन रोकने का काम करूंगा, विशेष राज्य का दर्जा दूंगा, विशेष पैकेज दूंगा। आज बिहार बदला है। माननीय मुख्यमंत्री जी नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में, माननीय उप मुख्यमंत्री जी तेजस्वी प्रसाद जी के नेतृत्व में आज बिहार में एक माहौल बदला है। आज रोजगार की चर्चा हो रही है, लाखों लोगों की नियुक्तियां मिल रही, लोग आगे बढ़ रहे हैं, बिहार को लोग देश स्तर पर देखने का काम कर रहे हैं। और हम लगता है कि बिहार जो काम को ठानता है, जो काम को करता है, देश उसी रास्ते पर चलने का काम करता है। इसलिए आज बिहार में रोजगार की बहार है, नौजवानों में खुशी की लहर है। 2024 आ रहा है, 2024 में तमाम हमारे युवा नौजवान किसान साथी एक संकल्प लेके इस देश से, इस राज्य से भाजपा को भगाना है और देश और संविधान की रक्षा करना है।
भाषा विषय में बदलाव हुआ है, ऐसे में अभ्यर्थी कह रहे हैं इसको लेकर सुधार करना चाहिए। फर्स्ट फ़ेज़ की बहाली को देखते हुए भाषा विषय का मार्क्स ऐड होता था, लेकिन सेकंड फ़ेज़ की बहाली में ऐसा नहीं है, भाषा विषय के मार्क्स नहीं ऐड किया जाता है।
देखिए, माननीय मुख्यमंत्री जी, माननीय उप मुख्यमंत्री जी शिक्षा के प्रति काफी गंभीर हैं और लगातार शिक्षा में जो गुणात्मक सुधार हो रहा है, इससे आम जनों में, गरीब कमजोर लोगों में, जो सरकारी स्कूल में जिनके बच्चे पढ़ते थे, आज जिस प्रकार से सुधार हो रहा है शिक्षा में, हमें लगता है कि आने वाला वक्त में, आने वाला समय में देश में सर्वोच्च स्थान पर हमारा सूचांक होगा और बिहार तेजी से बदल रहा है।
जी। लगातार Domicile नीति को लेकर भी अब सवाल उठाए जा रहे हैं। कहा जा रहा है कि Domicile नीति को बिहार से खत्म कर दिया गया, बिहार के बिहारी प्रतिभाओं का हनन किया जा रहा है, बाहरी छात्रों को ज्यादा नौकरी दी जा रही है, रोजगार दिया जा रहा है।
देखिए, सरकार का जो नियमावली है, बिहार सरकार का जो सोच है, कई तरह के हमारे छात्र हैं, छात्राएं हैं, लगातार इस मांग को मांग रहे हैं। सरकार विचार करेगी, सरकार चर्चा करेगी और निश्चित रूप से जो भी कदम सही कदम होगा यहाँ के छात्र नौजवान युवा के हित में, निश्चित रूप से सरकार, सरकार तो युवा है। हमारे उप मुख्यमंत्री जी चौंतीस पैंतीस साल के हैं, पूरे देश के लिए एक आइकॉन है। तो इससे युवा सरकार तो पूरे भारत में कहीं नहीं है, दुनिया में कहीं नहीं है। और हमें लगता है कि हमारे युवा उप मुख्यमंत्री जी जो बोलते हैं वो करते हैं। उन्होंने कहा कि दस लाख नौजवानों को मैं रोजगार दूंगा, पाँच लाख से ज़्यादा उन्होंने दे चुके हैं और लगातार प्रक्रिया चल रही है। इसलिए हमारे नेता जो कहते हैं वह करते हैं और युवाओं की बात करते हैं। आज साढ़े चार लाख नियोजित शिक्षकों की राजकर्मी का दर्जा दिया गया, उनके चेहरे खिल उठे हैं।
जी।
2024 में तमाम लोग संकल्प लिए हैं कि पूरी तौर पर इस बिहार को आगे बढ़ाने के लिए, देश को आगे बढ़ाने के लिए भाजपा जो संवैधानिक ढांचा को कमजोर कर रही है, दुरुपयोग कर रही है, उसको रोकने के लिए, इस संविधान को रक्षा करने के लिए तमाम बिहार और देश के लोग एकजुट हो रहे हैं।
PH और PRT में सीट खाली है, ऐसे में लगातार मांगे हो रही है कि जो सीट खाली है सेकेंड फेज की बहाली में उसको भरा जाए।
निश्चित रूप से माननीय शिक्षा मंत्री जी प्रोफेसर चंद्रशेखर जी एक प्रोफेसर हैं, एक विद्वान व्यक्ति हैं, लगातार अध्ययन कर रहे हैं, चिंतन कर रहे हैं और लगातार नियमावली बन रही है सरकार का।
जी जी
हमें लगता है गुणात्मक सुधार भी हो रहा है। क्वालिटी ऑफ एजुकेशन, टीचर में गुणवत्ता कैसे आवे, ये तमाम बातों पर सरकार की प्रथम प्राथमिकताएं हैं।
जी
गरीब बच्चे जो हमारे इस देश के ननिहाल हैं, जो हमारे इस राज्य के भविष्य हैं, उनको संभालने के लिए पूरी तरह से बिहार सरकार लगी हुई है।
सप्लीमेंट्री रिजल्ट दिया जाएगा सेकेंड फेज की बहाली में, जिस तरीके से फर्स्ट फेज की बहाली में नहीं दिया गया था अच्छे से।
नहीं, सरकार तो हर पहलू पर विचार कर रही है ताकि हमारे जो प्रतिभावान शिक्षक हैं, शिक्षिका हैं, वह निश्चित रूप से उनका चयन होके आवे, उनको मौका मिले और बिहार को आगे बढ़ावे।
जी जी रणविजय साहू अभ्यर्थियों की विसंगतियों को सरकार के पास या फिर तेजस्वी यादव और नीतीश कुमार के पास पहुंचाने का काम करेंगे।
निश्चित रूप से मैं तो कर्ज करता हूं, मैं तो लगातार जनहित के मुद्दे माननीय उप मुख्यमंत्री जी या सदन के पटल पर हम लगातार रखते आए और हमें विश्वास है कि सरकार निश्चित रूप से इन बातों को मानेगी।
जी देखिए, जो भी विसंगतियां आएगी उसको सरकार के पास पहुंचाने का काम लगातार करते आए हैं रणविजय साहू। ऐसे में जो भी विसंगतियां आ रही है इसको देखते हुए वो भी पहुंचाने का काम करेंगे। तो वहीं सुधार लगातार हो रहा है, बिहार में युवाओं को भरमार रोजगार दिया जा रहा है। तो वहीं बीजेपी पर जमकर निशाना साध रहे थे राजद विधायक रणविजय साहू। वहीं क्या कुछ कह रहे थे आपने सुना है। और भी तमाम खबरों के लिए एनबीसी 24 के साथ बने रहे। बहुत बहुत धन्यवाद।